गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में जैन साहित्य के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, मैं आपको यहाँ पे ये बताना चाहूँगी कि मैंने आपको जो प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत हैं उनमें जो पुरातात्विक स्रोत और जो साहित्यिक स्रोत हैं उनमें से मैंने पुरातात्विक स्रोत के बारे में पढ़ा दिया है और साहित्यिक स्रोत के बारे में भी मैंने आपको पढ़ाया है। तो जो साहित्यिक स्रोत में हमने पढ़ा था कि साहित्यिक स्रोत के दो भाग हैं, वो कौन कौन से हैं? ब्राह्मण साहित्य और ब्राह्मणेतर साहित्य। तो ब्राह्मण साहित्य इसमें क्या क्या था? वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, उपनिषद, वेदांग, पुराण, स्मृति, सूत्र आदि थे। इसी प्रकार एक दूसरा भाग था ब्राह्मणेतर साहित्य। तो जो साहित्यिक स्रोत में जो ब्राह्मणेतर साहित्य था ये था, जो ब्राह्मणेतर साहित्य इसमें था बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य। तो बौद्ध ग्रंथों अर्थात बौद्ध साहित्य के बारे में हमने पहले पढ़ लिया है और अब हम पढ़ेंगे जैन साहित्य के बारे में। तो देखिएगा, जैन साहित्य बहुत ही विशाल है। यह है धार्मिक साहित्य, समझ गए ना, यह है धार्मिक साहित्य अर्थात ब्राह्मणेतर साहित्य है। संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश भाषाओं में यह साहित्य लिखा गया है। भगवान महावीर स्वामी की प्रवृत्तियों का केंद्र मगध रहा है, इसलिए उन्होंने यहाँ की लोक भाषा अर्धमागधी में अपने उपदेश दिए जो उपलब्ध जैन आगमों में सुरक्षित हैं। और ये जो जैन आगम है ये चौरासी हैं और इन्हें श्वेतांबर जैन प्रमाण मानते हैं, दिगंबर जैन नहीं। तो जो आगम है अर्थात आगम क्या है? जैन साहित्य। तो जैन साहित्य इसको मान्यता कौन दे रहा है? श्वेतांबर, जबकि दिगंबर हैं वो जैन साहित्य को नहीं मानते हैं। तो हमने आपको पहले जैन संप्रदाय के जो जैन धर्म के जो दो शाखाएं हैं, दो संप्रदाय हैं, श्वेतांबर और दिगंबर, इनके बारे में पहले हमने आपको पढ़ाया है। तो आप प्लेलिस्ट में इनको अच्छे से देखिएगा, पढ़िएगा। दिगंबरों के प्राचीन साहित्य की भाषा शौरसेनी है। तो आगे चलकर अपभ्रंश तथा अपभ्रंश की लोक भाषाओं में भी जैन पंडितों ने अपनी रचनाएं लिखकर भाषा साहित्य को समृद्ध बनाया। जैन रचनाकारों ने पुराण, पुराण काव्य, चरित काव्य, कथा काव्य, रास काव्य आदि विविध प्रकार के ग्रंथ रचे। जैन रचनाकार कौन कौन थे जो महत्वपूर्ण हैं, कई, कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं, तो वो हैं स्वयंभू, पुष्पदत्त, दंत, आचार्य हेमचंद्र जी और सोमप्रभ सूरी। ये क्या है? प्रमुख जैन कवि।
अब देखिएगा, आगम शब्द का प्रयोग जैन धर्म के मूल ग्रंथों के लिए किया जाता है। जैन साहित्य आगम अर्थात सिद्धांत कहलाता है। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि आगम साहित्य किससे संबंधित है, वो है जैन से संबंधित। आगम किसे कहते हैं? तो जैन ग्रंथ और जैन साहित्य उसे ही क्या कहा गया है? आगम कहा गया है। तो जैन आगमों में बारह अंग, बारह उपांग, दस प्रकीर्ण और छह छंद सूत्र हैं। आचारांग सूत्र में आचारांग सूत्र में जैन भिक्षुओं के आचार नियमों का वर्णन है। कई बार पूछ लेते हैं कि जो आचारांग सूत्र है ये किससे संबंधित है? जैन धर्म से। इसमें क्या बताया गया है? इसमें जो जैन भिक्षुओं के आचार विचार, आचार नियम विधान वगैरह है उनका वर्णन किया गया है। इसी प्रकार भगवती सूत्र में महावीर स्वामी के जीवन वृत्त का उल्लेख है। भगवती सूत्र से हमें सोलह महाजन पदों का उल्लेख भी मिलता है। हेमचंद्र हेमचंद्र कृत परिशिष्ट पर्व, तो परिशिष्ट पर्व की रचना किसने करी? हेमचंद्र में। इसमें अनेक ऐतिहासिक घटनाओं का उल्लेख मिलता है। भद्रबाहु कृत कल्प सूत्र में जैन धर्म के प्रारंभिक इतिहास की जानकारी मिलती है। उद्योतन सूर्यकृत कुवलयमाला में जैन समाज की सामाजिक व धार्मिक स्थिति का वर्णन है। तो जैन समाज की सामाजिक और धार्मिक स्थिति का वर्णन किसमें किया गया है? कुवलयमाला में। कुवलयमाला किसकी है? उद्योतन सूरी की। अब देखिए, सबसे पहले हम पढ़ते हैं जैन धर्म के जो जैन धर्म का जो साहित्य है उसमें बारह अंग हैं उसके बारे में। तो जैन आगम में बारह अंगों का सर्व प्रमुख स्थान है। इनका परिचय हम इस प्रकार आपको देंगे। आचारांग सूत्र सुत्त, तो आचारांग सूत्र सुत है, इसमें जैन भिक्षुओं द्वारा पालन किए जाने वाले आचार नियमों का उल्लेख मिलता है। दूसरा है सुयंग सुयगदंग अर्थात सूत्र कृतांग सूत्र, इसमें जैनेतर मतों का खंडन करते हुए जैन भिक्षुओं को उनसे दूर रखने का प्रयास किया गया है। ठाणंग अर्थात स्थानांग, इसमें जैन धर्म के विभिन्न सिद्धांतों का उल्लेख मिलता है। अगला है समवायंग सूत्र, इसमें भी जैन धर्म से संबंधित विविध प्रकार के उपदेश दिए गए हैं। इसे तीसरे अंग का ही अंश माना जा सकता है। भगवती सूत्र, तो भगवती सूत्र में क्या है? महावीर स्वामी के जीवन तथा कृत्यों और अन्य समकालिकों के साथ उनके संबंधों का वर्णन मिलता है। अपने प्रिय शिष्य इंदुभूति के साथ वार्तालाप के माध्यम से वे जैन सिद्धांतों का प्रतिपादन करते हैं। अच्छे तथा बुरे कर्मों द्वारा प्राप्त होने वाले स्वर्ग और नरक का भी वर्णन भगवती सूत्र में किया गया है।
नायाधम कहा अर्थात ज्ञाता धर्म कथा सुत, इसमें क्या है? इसमें महावीर की शिक्षाओं का वर्णन कथा, पहेलियों आदि के माध्यम से किया गया है। यात्रियों, नाविकों आदि आदि के साहसिक कार्यों का भी वर्णन ज्ञाता धर्म कथा सुत में किया गया है। उपासक दसवों अर्थात उपासक दशा सुत, इसमें जैन उपासकों के विधि, आचार, नियमों आदि का जैन का संग्रह है। तपस्या के बल पर स्वर्ग प्राप्त करने वाले व्यापारियों का भी उल्लेख मिलता है। अगला है अंतगढ़ दशाओं, इसमें उन भिक्षुओं का वर्णन है जिन्होंने तप द्वारा शरीर का अंत कर स्वर्ग प्राप्त किया है। अणुत्तरो बाह्य दशाओं, इसमें भी उन भिक्षुओं का वर्णन है जिन्होंने तप द्वारा शरीर का अंत कर स्वर्ग प्राप्त किया है। अगला है पणहावा गणनाई अर्थात प्रश्न व्याकरण, इसमें जैन धर्म से संबंधित पांच महाव्रतों तथा अन्य नियमों का वर्णन हुआ है। तो पंच महाव्रत हैं जो जैन धर्म से संबंधित है, उनको हम पहले पढ़ चुके हैं, वहां पे आप इसका वीडियो देखिएगा। विवाह स्वयं, अच्छे बुरे कर्मों के फलों का विवरण इसमें दिया गया है जो व्यक्ति को मरने के बाद प्राप्त होते हैं। दिट्टिवाय अर्थात दृष्टिवाय, यह संप्रति अप्राप्त है, इसके विषय में अन्य ग्रंथों में छुटपुट उल्लेख मिलते हैं, लेकिन कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं कि दृष्टिवाद किस धर्म से संबंधित है, वो है जैन धर्म के बारह अंगों से संबंधित। अब देखिए बारह अंगों के बाद आता है बारह उपांग। तो बारह उपांग है, बारह अंगों से संबंधित है और बारह अंगों के अलग अलग एक एक ग्रंथ हैं ये, इन्हें उपांग कहा गया है। ये इस प्रकार है: औपपातिक, राजप्रश्नीय, जीवाभिगम, प्रज्ञापता, जम्बूद्वीप प्रज्ञपति, चंद्र प्रज्ञपति, सूर्य प्रज्ञपति, निर्वा निर्यावली, कल्पा वसंतिका, पुष्पिका, पुष्पचुलिका और वृष्णि दशा। ये आपके क्या थे? बारह उपांग। फिर है दस प्रकीर्ण, ये प्रमुख ग्रंथों के परिशिष्ट हैं तथा इनका जैन साहित्य में बड़ा महत्व है। इनके नाम इस प्रकार से हैं: चतुःशरण, आतुर प्रत्याख्यान, भक्ति परिज्ञा, संस्तार, तंदुल वैतालिक, चंद्रवैदिक, गणित विद्या, देवेंद्र सत्व, वीरसत्व, महाप्रत्याख्यान।
अब देखिएगा छेद सूत्र, तो इनकी संख्या छह है। इनमें जैन भिक्षुओं के लिए उपयोगी विधि नियमों का संकलन है। इसका महत्व है बौद्धों के विनय पिटक जैसा है। तो हमने बौद्धों के जो त्रिपिटक हैं वो पढ़े हैं, उनके बारे में भी आप देखिएगा। और जो छेद सूत्र है इनका महत्व है विनय पिटक जैसा है, विनय पिटक बौद्ध धर्म वाला, ठीक है। अब देखिएगा छह छेद सूत्र कौन कौन से हैं? निशीथ, महानिशीथ, व्यवहार, आचार दशा, कल्प और पंचकल्प। अब देखिएगा मूल सूत्र, तो मूल सूत्र है इनकी संख्या चार है। इनमें जैन धर्म के उपदेश, भिक्षुओं के कर्तव्य, विहार के जीवन, यम नियम आदि का वर्णन है। और मूल सूत्र कौन कौन से वो देख ली देख देख लीजिएगा यहाँ पर। वो है उत्तराध्ययन, षड्डावश्यक, दसवय कालिक तथा पिंड निरुक्ति, या फिर हम पिंड निरुक्ति को पाक्षिक सूत्र भी कह सकते हैं। ये थे आपके चार मूल सूत्र। अब आता है नांदी सूत्र तथा अनुयोग द्वार, ये दो ग्रंथ हैं। तो ये दोनों जैनियों के स्वतंत्र ग्रंथ हैं जो एक प्रकार के विश्वकोश हैं। इनमें भिक्षुओं के लिए आचरणीय प्राय सभी बातें लिखी गई हैं, साथ ही साथ कुछ लौकिक बातों का भी विवरण इनमें मिलता है। ये जितने भी हमने ग्रंथ पढ़े हैं ये सारे के सारे श्वेतांबर संप्रदाय के जैनियों के लिए हैं। दिगंबर संप्रदाय के लोग इनकी प्रमाणिकता को स्वीकार नहीं करते। उनका विचार है कि जैन साहित्य पूर्णतः लुप्त हो चुका है और वह मूल रूप में प्राप्त नहीं है, ठीक है ना। तो जो श्वेतांबर संप्रदाय के लोग हैं वो जैन साहित्य को मानते हैं, आगम को मानते हैं, जबकि दिगंबर संप्रदाय के लोग नहीं मानते। श्वेतांबर अनुश्रुति के अनुसार महावीर स्वामी की मृत्यु के 140 वर्षों बाद वल्लभी में देवर्द्धि क्षमाश्रमण की अध्यक्षता में एक सभा हुई थी, ठीक है, जिसमें धार्मिक साहित्य को एकत्रित करके लिपिबद्ध किया गया। इसके बाद पाटलिपुत्र की सभा में भी कुछ ग्रंथों का संकलन हुआ। अब देखिएगा ये बात तो कौन मान रहा है, श्वेतांबर संप्रदाय वाले लोग। अब देखिएगा इन ग्रंथों के स्थान पर दिगंबर जैन भद्रबाहु तथा उनके अनुयायियों की शिक्षाओं को ही प्रमाणित मानते हैं। तो श्वेतांबर संप्रदाय के लोग तो हैं वो हैं आगम साहित्य को मानते हैं, जबकि दिगंबर संप्रदाय के लोग हैं वो भद्रबाहु और उनके अनुयायियों की शिक्षा को ही प्रमाणित मानते हैं, जैन ग्रंथों को नहीं मानते। ये मैन इनमें दोनों में अंतर है जैन साहित्य को लेकर श्वेतांबर और दिगंबर में। श्वेतांबर संप्रदाय का साहित्य जैन साहित्य की प्राचीनतम विधि है।
आज भी उनके समाज में इन ग्रंथों को बड़े आदरपूर्वक स्मरण किया जाता है। तो जो श्वेतांबर संप्रदाय है उसमें आज भी लोग बाग हैं वो जैन साहित्य को मानते हैं, जैन साहित्य का विकास आगे से आगे कर रहे हैं। इसलिए श्वेतांबर संप्रदाय को जैन साहित्य का प्राचीनतम विधि माना गया है। और जो श्वेतांबर संप्रदाय है यह है जैन धर्म में जो निर्दिष्ट सिद्धांत है उनको भी मानता है और जो श्वेतांबर संप्रदाय के लोग हैं वो इन सिद्धांतों के आधार पर जैन भिक्षु अपना जीवन यापन करते हैं। तो धन्यवाद स्टूडेंट्स, हमने यहाँ पर जैन साहित्य के बारे में आपको जानकारी प्रदान की और और भी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ें ताकि आपको नए नए वीडियोस प्राप्त हो सकें और हमारे YouTube channel India old age को आप सब्सक्राइब करें और बे, बेल आइकन को भी आप दबाएं ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। धन्यवाद।